नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं sabsetejnews. यूपी में चुनाव है और चुनाव के बीच पूर्वांचल में टिकट बंटवारे को लेकर घमासान है। ऐसा ही एक घमासान यूपी के मऊ जनपद में देखने को मिल रहा है, जहां पर हमारे साथ मौजूद हैं भरत सिंह, और जिनको प्यार से लोग भरत भैया कहते हैं। मधुबन विधानसभा से पिछले कई सालों से इन्होंने तैयारी की, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इनको टिकट नहीं दिया। यहां से भारतीय जनता पार्टी ने दूसरे प्रत्याशी को टिकट दिया है। अब ये बगावती तेवर में नजर आ रहे हैं, तो इन्हीं से जानते हैं किस तरह से, क्यों आखिर बगावत क्यों हो रही है।
देखिए, बगावत नहीं है। भारतीय जनता पार्टी शीर्ष नेतृत्व से यह चूक हुआ है। जब देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी देश की लोकतंत्र की शुचिता और प्रतिबद्धता को आगे बढ़ा रहे हैं, देश में पूंजीवाद, देश की राजनीति से वंशवाद और माफियावाद को घेरने की बात हो रही है, तो कहीं ना कहीं पार्टी नेतृत्व से मधुबन विधानसभा में भारी चूक हुआ है। महामहिम बिहार माननीय फागू चौहान जी के बेटे को टिकट मधुबन के इस विधानसभा तीन सौ तिरपन पर दे करके पार्टी ने एक तरह से लोकतांत्रिक तरीके से कार्यकर्ताओं पर हमला किया है। महामहिम राज्यपाल की सीट बगल की घोसी की सीट है, जहां से वो छह बार विधायक हुए थे और उनके बेटे का कोई राजनीतिक सामाजिक पृष्ठभूमि नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के किसी भी पद पर उन्होंने छह महीना काम भी नहीं किया है और हमें ये भी नहीं मालूम है कि पार्टी को सक्रिय सदस्य हैं कि नहीं है। और कहीं से मधुबन विधानसभा को भौगोलिक भौगोलिक दृष्टिकोण से, राजनीतिक परिवेश से कभी उन्होंने देखा है, न कार्यकर्ता उनको पहचानते हैं, न वो कार्यकर्ता को पहचानते हैं, न मधुबन विधानसभा के गांव को, न मधुबन विधानसभा के नागरिकों को, न कभी उन्होंने देखा न सुना। कैसे टिकट अंतिम समय में शीर्ष नेतृत्व के द्वारा चूक होकर के मधुबन पर उनको टिकट दिया गया, इसका भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और लाखों जनमानस प्रतिकार कर रहा है।
कल आपने एक शक्ति प्रदर्शन किया था, लोगों के बीच चर्चा किया था, क्या कुछ था वो?
वह शक्ति प्रदर्शन नहीं था। पूरे विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी के विचारधारा के मतदाता काफ़ी मरमराहत हैं। हमारे भारतीय जनता पार्टी के बूथ प्रमुख, बूथ समिति, सेक्टर संयोजक, मंडल के पदाधिकारी, जिले के पदाधिकारी सब इस इमोशनल होकर के भारतीय जनता पार्टी के निर्णय पर अचंभित हैं, रो रहे हैं। कई कार्यकर्ता हॉस्पिटल में उनको दवा कराना पड़ा भर्ती करा करके। कार्यकर्ताओं को यह मानना था कि दारा सिंह चौहान जो पिछली बार बसपा से दल बदल करके अंतिम समय भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के बीच में शीर्ष नेतृत्व के द्वारा भेजा गया और पार्टी नेतृत्व ने बहुत आग्रह किया तो कार्यकर्ताओं ने उन्हें जिताने का काम किया, लेकिन पाँच साल मधुबन के विकास को बाधित उन्होंने किया, कार्यकर्ताओं को रौंदने का काम किया, कार्यकर्ताओं के मान सम्मान पर ठेस पहुंचाया। कभी विधानसभा मधुबन में आए नहीं, एक अपने प्रतिनिधि के सहारे विधानसभा को छोड़ दिए। वे जब दारा सिंह चौहान दल बदल करके सपा में चले गए हैं घोसी विधानसभा पर, तो इस विधानसभा की लाखों जनमानस, प्रत्येक कार्यकर्ता, मैं कहूँ मऊ जनपद के कोने कोने के नागरिक भी चाहते थे कि भरत भैया मधुबन विधानसभा से प्रत्याशी हो। आप पार्टी नेतृत्व से कहीं ना कहीं चूक हुआ है। मुझे लगता है कि पार्टी के नेतृत्व ही अंतिम समय तक चाह रहा था। ये फागू चौहान जी के प्रभाव में या दबाव में आकर के निर्णय लिया गया है। इसका जनता और कार्यकर्ता प्रतिकार कर रहे हैं। कल कार्यकर्ताओं के द्वारा बैठक बुलाई गई थी, जो आप कहना चाहते हैं शक्ति प्रदर्शन।
अच्छा ये बताइए, चलिए आपको समझ लेते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने आपको प्रत्याशी नहीं बनाया, भरत भैया को क्यों प्रत्याशी बनाया भारतीय जनता पार्टी? भरत भैया ने क्या किया है?
भरत भैया 25 वर्ष से भारतीय जनता पार्टी के राजनीतिक कार्यकर्ता हैं और उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के और आज तक अनेक दायित्वों का निर्वहन करते हुए संगठनात्मक ढांचा को, संगठनात्मक अपने कार्यक्रमों को, अपने पार्टी के पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अंत्योदय के लक्ष्य को और मानव एकात्मवाद को आधार बना करके समाज के अंतिम लोगों में आज 12 साल से विधानसभा को गांव, गरीब, किसान, मजदूर, नौजवानों के बीच में प्रत्येक बूथों पर एक लंबी श्रृंखला युद्ध की खड़ा करके आ मैं गरीबों के हक के सम्मान के लड़ाई लड़ा हूँ। सरकार में रहकर भी इधर मैं एमएलए नहीं था, उसके बावजूद भी सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं को जनता के पास ले जाने तक, उनके इंसाफ दिलाने तक, 12 बजे रात को भी अगर क्षेत्र की जनता याद करती है भरत भैया को, तो भरत भैया उसके सुख दुख में खड़े दिखाई पड़ते हैं।
तो ये चलिए अगला भरत सिंह का क्या निर्णय है, अगला रणनीति क्या है?
पहचान रहा है।
भरत सिंह क्या चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, मैं साफ साफ कहना चाहता हूँ, आज सेकंड सैटरडे है, कल रविवार है। भारतीय जनता पार्टी का मैं 25 वर्ष का तप्य ताबाया कार्यकर्ता हूँ। मेरी राजनीतिक प्रतिबद्धता संकट में पड़ी हुई है, लेकिन मैं अपने लाखों जनमानस और हजारों कार्यकर्ताओं की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचने दूंगा। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बहुत आहत हैं, जनता बहुत आहत है। इस नाते अगर पार्टी आज और कल दो दिन में अपने निर्णय पर पुनः विचार नहीं करती, पुनः विचार टिकट पर नहीं करती है, तो निश्चित रूप से, निश्चित निश्चित रूप से मैं मैदान में आऊंगा।
नहीं, आप मधु आप आप घुमावदार बातें कर रहे हैं, आप घुमावदार बात कर रहे हैं।
नहीं, निश्चित रूप से मैं मैदान में आऊंगा।
आप ये बताइए, भरत सिंह चुनाव मैदान में निर्दल उतरेंगे कि नहीं?
निश्चित रूप से आज और कल में विचार नहीं हुआ तो निर्दल मैदान में आऊंगा।
आप उतरेंगे कि नहीं? आज और कल में विचार तो अलग चीज है, आप मैदान में आ रहे हैं।
नहीं, मैं आप मैं आपको बता दिया कि आज तो नामांकन होगा नहीं, कल तो नामांकन होगा नहीं।
हाँ हाँ, नहीं होगा, कल भी नहीं होगा।
नामांकन फार्म कार्यकर्ताओं ने मेरा ले आया है, आ गया है।
अच्छा, नामांकन फॉर्म आप ले ले लिया है। अच्छा।
अगर आज कल में पार्टी विचार नहीं करती है तो मधुबन विधानसभा में मैं जनता के तरफ से लड़ करके हाउस में जाऊंगा।